एमआईडीसी इलाके में सिगरेट मांगने की बात को लेकर अनबन हो जाने पर सीआरपीएफ के सेवानिवृत्त जवान ने एक मजदूर पर रिवॉल्वर से गोली दाग दी। जख्मी सुरेश रामभाऊ ठाणेकर बावन वर्षीय एकात्मता नगर जयताला निवासी की शिकायत पर पुलिस ने सीआरपीएफ के सेवानिवृत्त जवान गणेश प्रसाद उम्र 45 साल स्वास्तिक नगर डोंगरे लेआउट एमआईडीसी निवासी पर धारा 307 के तहत मामला दर्ज किया है। उधर गणेश प्रसाद ने भी पुलिस को बताया कि सुरेश ने उसके और उसकी पत्नी के साथ विवाद कर हमला बोल दिया। वरिष्ठ अधिकारी भी घटनास्थल पर पहुंचे थे। जानकारी के अनुसार जयताला के पास स्वास्तिक नगर डोंगरे लेआउट एमआईडीसी निवासी गणेश प्रसाद परिवार के साथ रहते हैं। उनके घर में किराना दुकान है। वे सीआरपीएफ से सेवानिवृत्त हुए हैं। वे जीसी ग्रुप सेंटर हिंगना में थे। उनके पास दो बेर की बंदूक और रिवॉल्वर है। सेवानिवृत्त होने के बाद उन्होंने घर पर ही दुकान खोल रखी थी। बुधवार की सुबह करीब छह बजे उनकी पत्नी चिंता देवी प्रसाद दुकान में बैठी थी। इस दौरान पप्पू उर्फ पुरुषोत्तम सोनेकर की चाइनीज की दुकान में काम करने वाले सुरेश सोनेकर पप्पू की मोटरसाइकिल पर बैठकर गणेश के किराना दुकान पर आए। सुरेश ने 20 सिगरेट मांगी तो चिंता देवी ने उसे देने से मना कर दिया। इस बात को लेकर वह विवाद करने लगा। अनबन के बीच ही सुरेश और पप्पू वहां से चले गए। करीब 10 से 20 मिनट के बाद दोनों गणेश प्रसाद की दुकान पर दोबारा गए। इस बार विवाद बढ़ गया। आरोप है कि सुरेश ने गणेश के पत्नी के साथ भी मारपीट की। यह देख गणेश ने डंडे से प्रहार किया तो उन्होंने डंडा छीन लिया। इसके बाद सुरेश ने तैश में आकर गणेश के सिर पर हंसिया से वार कर दिया। सिर से खून बहता देख गणेश घर में गए और रिवॉल्वर लाकर दुकान के अंदर काउंटर पर ही सुरेश पर गोली दाग दी। गोली सुरेश के बाएं कंधे के बगल में जा घुसी। खून देखकर पप्पू के होश उड़ गए। वह उसे मेडिकल अस्पताल लेकर गया।
वाद सिगरेटवरून झालेला होता. सकाळी सकाळी साडेआठ ते अंदाजीची घटना आहे. सिगरेट घ्यायला आले होते, त्यांनी वीस सिगरेटची डिमांड केली असं त्यांचं म्हणणं नाही जे प- गणेश प्रसादचं. तर ॲक्च्युली आता दोघाही लोकांना आम्ही विचारपूस करत आहे. त्यांच्या ज्या गणेश प्रसादने ज्या पद्धतीने सांगितलं आहे, स्वास्तीनगर डोंगरे लेआउटमध्ये हे दोघंजण त्या ठिकाणी आले होते आणि त्यांनी सिगरेटची मागणी केली. परत पंधरा मिनिटांनी हे दोघेजण ते दुकानामध्ये आले आणि दुकानामध्ये आल्यानंतर त्याने हातामध्ये एक विडा आणलेला होता आणि एक दंडा आणलेला होता आणि मग तो घरात गेला आणि हा सी आर पी एफ की इथून रिटायर्ड झालेला इसम आहे, यांच्याकडे एक लायसन्स एक बाराबोर आणि एक रिव्हॉल्वर आहे. मग तो ग- रूममध्ये गेल्यानंतर त्यांनी रिव्हॉल्वर आणली आतमधल्या रूममधून आणि मग त्यांनी त्याला फायर केलं. सध्या प्रथम दर्शनी तर दोनच आरोपी दिसत आहे. यांच्या घरी आता सी सी टी व्ही लागलेला आहे, त्याच्या माध्यमातून आपण चेक करू की किती आरोपी होते म्हणून. जितके आरोपी असतील ते सगळे आरोपीवर कारवाई.
INBCN News के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।